नमस्कार दोस्तों, मैं विजय तिवारी, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel the books society में, जहां हम आज की क्लास में एक और किताब की श्रृंखला शुरू करने जा रहे हैं, जहां हमारी किताब का कोड होगा BPSC 132 और किताब का नाम होगा भारतीय सरकार और राजनीति। टोटल इस किताब में 15 चैप्टर होंगे और आज की क्लास में हम चैप्टर नंबर वन को पढ़ेंगे। चैप्टर का नाम होगा उदारवादी। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल से जल्दी जल्दी जुड़ जाओ और चैप्टर आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बताओ। तो चलो शुरू करते हैं आज की क्लास और सबसे पहले जानते हैं उदारवाद शब्द का अर्थ क्या होता है। इसके बाद इस चैप्टर को शुरू करते हैं। तो देखो भाई, हर देश की राजनीति का अध्ययन करने के लिए अलग-अलग दृष्टिकोण होते हैं। यानी कि अगर हमें राज्य की गतिविधियों का अध्ययन करना है, राजनीति की गतिविधियों का अध्ययन करना है, राजनीति में जो प्रोसेस चल रहा है उसका अध्ययन करना है, तो उसके लिए ना अलग-अलग दृष्टिकोण होते हैं, अलग-अलग तरीके होते हैं। और उनमें से पूरी दुनिया में तीन दृष्टिकोण बहुत ज़्यादा फेमस है और ख़ास तौर पे भारत में, जिनमें से पहला दृष्टिकोण है उदारवादी दृष्टिकोण, दूसरा दृष्टिकोण है मार्क्सवादी दृष्टिकोण और तीसरा दृष्टिकोण है गांधीवादी दृष्टिकोण। अब ये है क्या, इसके बारे में चर्चा पहले, दूसरे और तीसरे चैप्टर में की जाएगी। तो देखो, उदारवाद जो शब्द है ये इंग्लिश के लिबरल शब्द से लिया गया है। तो जब हम उदार की बात करते हैं तो उदारवाद की बात करते हैं तो उदारवाद शब्द को इंग्लिश में हम क्या कहते हैं, लिबरल कहते हैं, लिबरलिज्म कहते हैं, लिबर्टी कहते हैं, ठीक है, जिसका अर्थ होता है स्वतंत्रता। अब देखो इसका मुद्दा क्या है, इसका मुद्दा ये है, थोड़ा सा एक कहानी से समझो चीज़ों को, तभी आपको समझ में आएगा। देखो पहले पता क्या होता था, ये जो उदारवाद है इसकी शुरुआत यूरोप से हुई है, खासतौर पे ब्रिटेन से। पहले पता क्या होता था, पहले ये होता था कि राजतंत्र होता था और उसके अंतर्गत बड़े-बड़े ज़मींदार होते थे जिन्हें यूरोप में सामंत भी कहा जाता था, और ये लोगों से डायरेक्ट ना करों की वसूली करते थे। ऐसे में जो लोग थे सिर्फ वही उतना ही काम करते थे जितना सामंती उनसे कहता था या ज़मींदार उनसे कहता था या राजा उनसे कहता था। तो ऐसे में पता क्या हुआ, ऐसे में ये हुआ कि लोगों की जो क्रिएटिविटी क्षमता है वो धीरे-धीरे क्या हो गई, ख़त्म हो गई। तो ऐसे में कुछ नए लोग आए ब्रिटेन में। जब औद्योगिक क्रांति हुई, आप सभी को पता है 1750 के बाद ब्रिटेन में औद्योगिक क्रांति हुई, बड़े पैमाने पर मशीनीकरण हुआ, कारखाने लगाए गए और लोग कृषि अर्थव्यवस्था से मजदूर अर्थव्यवस्था में चले गए। अब ऐसे में पता क्या हुआ, कुछ नए नए विचारक आए और उन विचारकों ने ये कहा कि व्यक्ति को ना थोड़ा स्वतंत्र किया जाना चाहिए, सरकार को ना, यानी कि राजा को, जो उस समय राजतंत्र था फिर डेमोक्रेसी आई, तो सरकार को ना जनता के मामले में ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। जब हम व्यक्ति को कार्य करने की स्वतंत्रता देंगे तो नए नए आइडियो का विकास होगा, नए नए विचारों का विकास होगा। तो ये जो विचारों की स्वतंत्रता आई, नए नए आइडियाज़ की स्वतंत्रता आई और आर्थिक क्षेत्र में जो विकास हुआ, इस सबको समर्थन कौन सी विचारधारा दे रही है, उदारवाद। यानी कि देखा जाए तो उदारवादी विचारधारा व्यक्ति की स्वतंत्रता की सूचक है। ये ये कह रही है कि व्यक्ति को प्रत्येक क्षेत्र में स्वतंत्रता मिलनी चाहिए और सरकार को कम से कम लोगों के मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए ताकि व्यक्ति खुलकर अपना विकास कर सके, और जब व्यक्ति अपना विकास करेगा तो देश का विकास अपने आप हो जाएगा। अब इतनी बात क्लियर हो गई, यानी कि उदारवादी उदारवादी विचारधारा क्या कह रही है, तो उदारवादी विचारधारा ये कह रही है कुल मिलाकर कि व्यक्ति की स्वतंत्रता बनी रहनी चाहिए और सरकार को कम से कम जनता के मामलों में हस्तक्षेप करना चाहिए। ठीक है भाई, इससे क्या होगा, इससे हर व्यक्ति का विकास होगा और देश का विकास अपने आप हो जाएगा।
अब जो मार्क्सवादी विचारधारा है ना, ये इसकी उल्टी है। मार्क्सवादी विचारधारा ये कहती है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें जनता के मामले में हस्तक्षेप करना चाहिए, क्योंकि उदारवाद की वजह से पूंजीवाद होगा और जिससे कुछ लोग अमीर हो जाएंगे और बहुत सारे लोग गरीब रह जाएंगे। ऐसे में गरीबों को न्याय नहीं मिल पाएगा। तो गरीबों को न्याय जब ही मिल सकता है जब सरकार सभी मामलों में हस्तक्षेप करे। ये विचारधारा कौन सी होगी? मार्क्सवादी विचारधारा। यानी कि उदारवादी विचारधारा व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल देगी, जबकि मार्क्सवादी विचारधारा कहेगी नहीं, सरकार को हस्तक्षेप करना चाहिए और व्यक्ति की थोड़ी सी स्वतंत्रता सीमित करनी चाहिए। और गांधीवादी दृष्टिकोण बिल्कुल अलग चलेगा, यानी कि उदारवाद और मार्क्सवाद एक दूसरे के अपोजिट काम करेंगे। जो चीज़ मार्क्सवाद कहेगा वो चीज़ उदारवाद नहीं कहेगा। तो चैप्टर शुरू करने से पहले आपको ये पता चल गया कि उदारवाद क्या है और मार्क्सवाद क्या है। अब चैप्टर को जब आप पढ़ोगे ना तो चीज़ें बहुत ज़्यादा आपके लिए आसान हो जाएगी, डेफिनेटली मैं कह रहा हूँ। तो चलो देखते हैं। तो सबसे पहले चैप्टर में एक प्रस्तावना दी गई है और ये प्रस्तावना सबसे पहले हमें थोड़ा सा राजनीति के बारे में बता रही है। तो राजनीति से आप क्या समझते हैं? तो राजनीति की जो विचारधाराएं हैं वो अलग-अलग लोगों द्वारा अलग-अलग तरीके से रखी गई हैं। राजनीति की परिभाषा अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग तरीके से दी गई है। कुल मिलाकर अगर हम एक लाइन में बात करें तो राजनीति मतलब है राज्य व्यवस्था का अध्ययन। तो लिखा है आपका कि राजनीति क्या है, तो राजनीति के अंतर्गत हम राजनीतिक संस्थाओं की, राजनीतिक प्रक्रियाओं की और समाज के विभिन्न जो विभिन्न वर्ग हैं, विभिन्न क्लासेस हैं, उनके मुद्दों का अध्ययन करते हैं। तो जब हम राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन करते हैं, राजनीतिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करते हैं, समाज के विभिन्न वर्गों के जो मुद्दे हैं, क्या मुद्दे समाज में इस समय चल रहे हैं, जब हम उन सब का अध्ययन करते हैं तो हम राजनीति को समझने की कोशिश करते हैं। तो देखा जाए तो राजनीति का संबंध जनता को आपस में जोड़ने से है। जितने भी राजनीतिक समूह हैं, एनजीओ हैं, संगठन हैं, कार्यपालिका हो गई, विधायिका हो गई, न्यायपालिका हो गई, इन सब का संबंध किससे जोड़ देते हैं हम? राजनीति से। इस संबंध की वजह से कई बार लोगों के बीच में कंपटीशन भी होता है, जैसे विभिन्न राजनीतिक दलों में, जैसे बीजेपी है भारत में, कांग्रेस है, आम आदमी पार्टी है, ये एक दूसरे से कंपटीशन कर रहे हैं। इसकी वजह से कई बार विवाद भी होते हैं कि जब कोई बंदा एक ही विचारधारा को फॉलो करता है तो क्या होता है, कई बार समाज में विवादों का भी, संघर्षों का भी शुरुआत हो जाती है। लेकिन राजनीति कहीं ना कहीं सहयोग को भी बढ़ाता है। जब एक लो, जैसे लोग एक जैसी समस्याओं से पीड़ित होते हैं तो अपनी कम्युनिटी बना लेते हैं, आंदोलन करते हैं, वो आपस में तालमेल पर निर्भर होते हैं, सहयोग को बढ़ाते हैं। तो ऐसे में हम देखें कि जब हम राजनीति का गहराई से अध्ययन करते हैं तो हम इसमें राजनीतिक संस्थाओं का अध्ययन करते हैं, राजनीतिक प्रक्रियाओं का अध्ययन करते हैं, समाज के विभिन्न वर्गों के क्या मुद्दे हैं उनका अध्ययन करते हैं, जैसे कि पर्यावरण है, महिलाएं हैं, पुरुष हैं, इन जातिवाद है, इन सब चीज़ों का अध्ययन कर रहे हैं जो समाज में लगातार मुद्दे उठ रहे हैं। इसी प्रकार से जो राजनीति का संबंध है जनता को आपस में जोड़ता भी है, लेकिन जनता को आपस में तोड़ता भी है। ये लोगों के अंदर कंपटीशन को पैदा करता है, प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देता है, तो ये विवादों को भी बढ़ावा देता है। ये राजनीति में जो ये राजनीति लोगों के बीच में सहयोग भी बढ़ावा दे रही है। राजनीतिक जो संस्थाएं हैं, चाहे वो कार्यपालिका हो, चाहे वो विधायिका हो, चाहे वो न्यायपालिका हो, ये सभी वर्गों के हितों का ध्यान रखती है। तो ऐसे में हर एक विद्वान ने अलग-अलग तरीके से राजनीति की व्याख्या की है। तो राजनीति आप समझ गए कि राजनीति में हम क्या चीज़ों का अध्ययन करने जा रहे हैं। अब देखो, इसके बाद जब आप उदारवादी दृष्टिकोण की बात करते हो तो उदारवादी दृष्टिकोण को में हम क्या करते हैं, हम ये देखते हैं कि किस देश की राजनीतिक संस्थाएं किस टाइप से वर्क कर रही हैं, क्या वो राजनीतिक संस्थाएं व्यक्ति को स्वतंत्रता दे रही हैं।
तो उदारवादी जो दृष्टिकोण है ये कहता है कि राज्य का अध्ययन नहीं बल्कि राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन करो, देश का अध्ययन नहीं बल्कि उस देश के सिस्टम का अध्ययन करो। यह आपसी तालमेल और आपसी सहमति को बढ़ावा देता है, जबकि मार्क्सवादी जो दृष्टिकोण है ये वर्ग संघर्ष को बढ़ावा देता है, अमीर और गरीब के संघर्ष को बढ़ावा देता है। जबकि उदारवादी दृष्टिकोण क्या सहयोग को बढ़ावा देता है कि अमीरों को गरीब के लिए सहयोग करना चाहिए, उनके लिए रोजगार प्रदत्त करना चाहिए ताकि गरीब लोग भी रोजगार में काम करके अपना क्या करें, पैसा कमा सकें। तो ऐसे में उदारवादी दृष्टिकोण किसी देश के राजनीतिक सिस्टम को समझने का एक रूप है, किसी देश के राजनीतिक व्यवस्था का अध्ययन करने का एक रूप है। अब देखिए, ये तो चैप्टर होगी प्रस्तावना हो गई, जो कि कुल मिलाकर हमें यही बता रही है कि आगे हम चैप्टर में क्या पढ़ेंगे। I hope so चीज़ें आपको समझ में आ रही होंगी। चैप्टर की जो शुरुआत है वो यहाँ से है। तो देखो, उदारवादी दृष्टिकोण तो हम समझ गए कि ये राज्य के स्थान पर राजनीतिक व्यवस्था के अध्ययन की क्या कर रहा है, प्राथमिकता दे रहा है कि उस देश का राजनीतिक सिस्टम, पॉलिटिकल सिस्टम कैसा है, क्या वो वहाँ के लोगों को स्वतंत्रता दे रहा है, वो लोगों के मामले में कितना हस्तक्षेप कर रहा है। लाइक डेट आपको एक होटल खोलना है तो आपको कितनी जगह से साइन करवाने पड़ रहे हैं, एक स्कूल खोलना है तो कितनी जगह से आपको परमिशन लेनी पड़ रही है। तो ये प्राइवेट सिस्टम को कहीं ना कहीं बढ़ावा देने की बात कर रहा है। तो ऐसे में हम किसी देश के राजनीतिक सिस्टम को जब हम पढ़ते हैं तो उससे पता चलता है कि वहाँ पर क्या चीज़ें कैसी हैं। जैसे हम चाइना का पढ़ेंगे तो वहाँ पर हमें कम्युनिज्म दिखाई देगा, जबकि भारत का राजनीतिक सिस्टम पढ़ेंगे तो हमें यहाँ कहीं ना कहीं 1990 के बाद से खास तौर पर उदारवाद दिखाई देगा। 1990 से पहले आपको भारत में उदारवाद ज़्यादा दिखाई नहीं देगा। तो उदारवादी अवधारणा के कितने तत्व हैं, बात ये आती है। तो भारतीय राजनीति का जब आप अध्ययन करते हो तो उदारवादी धारणा के तीन तत्व हैं। कितने तत्व हैं? अगर ये क्वेश्चन आता है कि उदारवादी अवधारणा से आप क्या समझते हैं, उदारवादी अवधारणा के प्रमुख तत्वों का उल्लेख कीजिए, तो आप बताओगे उदारवादी अवधारणा के तीन तत्व हैं। पहला तत्व होती है संस्थाएं, दूसरा तत्व होती है प्रक्रियाएं और तीसरा तत्व होता है मूल्य। तो संस्थाएं क्या हैं, प्रक्रियाएं क्या हैं, मूल्य क्या है, इसका अध्ययन अब हम करेंगे। तो देखो, उदारवादी अवधारणा का जो पहला तत्व है वो है संस्थाएं। और संस्थाओं में हम ये देखते हैं कि विभिन्न राजनीतिक दल होते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, यानी कि बहुत सारे प्रेशर ग्रुप्स होते हैं, यानी कि हित समूह होते हैं, बहुत सारे नागरिक समाज संगठन होते हैं जो कि विभिन्न जाति, भाषा, धर्म, क्षेत्र आदिवासियों से संबंधित होते हैं और इनसे संबंधित मुद्दों पर विचार विमर्श भी करते हैं। विचार विमर्श के अलावा ये संगठन सामाजिक स्तर पर कार्य भी करते हैं और बहुत सारे प्रोसेस को फॉलो अप करते हैं। कई बार इनके विचार जो हैं वो आपस में टकराव का कारण भी बनते हैं। जैसे कि कई बार कुछ जनजातियाँ ऐसी होती हैं जो आरक्षण की डिमांड करती हैं, तो ऐसे में कई बार उनके लिए विरोध हो जाता है। जैसे कि जिस समय मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, 2024 के चुनाव आने वाले हैं और इस समय कर्नाटक में भी चुनाव चल रहे हैं। तो ऐसे में बहुत सारे राज्यों में मुद्दा उठ रहा है कि इस वाली जनजाति को एसटी का दर्जा दे दिया जाए, इस वाली जनजाति को एसटी का दर्जा दे दिया जाए। तो ऐसे बहुत सारे मुद्दे ऐसे संगठन जो है वो उठाते रहते हैं, जिसकी वजह से कई बार विवाद भी हो जाता है।
लेकिन कई बार सहयोग भी होता है, कई बार आम सहमति पर भी ये मुद्दे पहुंचते हैं। तो इसके परिणाम स्वरूप एक सिस्टम की स्थापना होती है और वो सिस्टम समाज के सभी वर्गों के हितों का ध्यान रखता है। तो उदारवादी अवधारणा का जो पहला तत्व है वो तत्व कौन सा है? संस्थाएं। क्योंकि बिना संस्थाओं के, बिना ऑर्गेनाइजेशंस के समाज में नियम कानून और व्यवस्था को लागू किया ही नहीं जा सकता। समाज के हितों को सरकार तक पहुंचाया ही नहीं जा सकता। बिना किसी ऑर्गेनाइजेशंस के माध्यम के जनता की जो बातें वो सरकार तक कैसे पहुंचेंगी और सरकार अगर कोई कार्य कर रही है तो जनता तक कैसे पहुंचेगा। तो उदारवादी अवधारणा में सबसे पहला अध्ययन किया जाता है किसका? संस्थाओं का, कि किसी देश की जो राजनीतिक संस्थाएं हैं वो किस वर्ग से प्रेरित हैं। जैसे भारत की बात की जाए तो भारत में जो राजनीतिक संस्थाएं हैं ये जाति से प्रेरित हैं, भाषा से प्रेरित हैं, धर्म से प्रेरित हैं, क्षेत्रों से प्रेरित हैं। कोई संस्था ऐसी है जो पंजाब की बात करती है, कोई संस्था ऐसी है जो साउथ इंडिया की बात करती है, कुछ संस्थाएं ऐसी है जो नॉर्थ ईस्ट की बात करती हैं। तो ऐसे में वो क्षेत्रों से भी क्या है, प्रभावित हैं। तो संस्थाएं समझ गए आप। तो उदारवादी अवधारणा का पहला तत्व कौन सा है? संस्थाएं हैं। दूसरा तत्व है प्रक्रियाएं, यानी कि प्रोसेस, रूल और रेगुलेशन को कैसे फॉलो अप करवाया जाए। तो प्रक्रियाओं के अंतर्गत ये देखा जाता है कि जो विभिन्न संस्थाएं हैं, विभिन्न संगठन हैं, ये किस प्रकार से कार्य कर रहे हैं। तो जब हम किसी देश के राजनीतिक संस्थाओं के, राजनीतिक संगठनों के कार्यों का अध्ययन करते हैं तो हम क्या अध्ययन कर रहे हैं? उस देश के प्रोसेस का अध्ययन कर रहे हैं। लाइक that आपको एक डोमिसाइल बनवाना है तो उसमें क्या-क्या प्रोसेस लग रहा है, कौन-कौन सी संस्थाएं काम कर रही हैं, कौन सा कोर्ट उसमें काम कर रहा है, कौन से अधिकारी उसमें काम कर रहे हैं। तो ये एक प्रक्रिया होती है, एक प्रोसेस होता है। आपको जल बोर्ड से पानी कनेक्शन लेना है तो आप कौन से संस्था के पास जाओगे, किस अधिकारी के पास जाओगे, कैसे उस मशीनरी को आप वर्किंग करवाओगे, तो ये एक प्रोसेस होता है। तो प्रक्रियाओं के अंतर्गत हम विभिन्न संस्थाओं का, विभिन्न संगठनों के कार्यों का अध्ययन करते हैं। इसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि किस प्रकार से ये संस्थाएं, ऑर्गेनाइजेशन जनता को इकट्ठा कर रहे हैं, व्यक्ति के हितों को बढ़ावा दे रहे हैं, हितों को एकत्रीकरण कर रहे हैं, लोकतंत्र को आगे बढ़ा रहे हैं। एक अच्छा लोकतंत्र क्या है? एक अच्छा लोकतंत्र वो है जहां जनता की ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेशन हो, जनता ज़्यादा से ज़्यादा भाग ले, जनता को ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार मिले, जनता का कोई भी वर्ग पीड़ित ना हो। तो जब सारी संस्थाएं मिलजुल कर जनता के लिए कार्य करेगी, जनता की बेसिक नीड्स पूरी होंगी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, तो क्या होगा, इससे उस देश का लोकतंत्र और ज़्यादा मजबूत होगा। तो उदारवादी अवधारणा में हम देखते हैं कि राजनीतिक सहभागिता होनी चाहिए, यानी कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करने चाहिए राजनीति में। लोगों को जनतंत्र या लोकतंत्र में भाग लेने से देश का राजनीतिकरण होता है। तो उदारवादी अवधारणा का पहला स्रोत कौन सा है? संस्थाएं हैं, जिसमें हम किसका अध्ययन करते हैं? संस्थाओं का अध्ययन करते हैं। दूसरा तत्व कौन सा है? प्रक्रियाएं हैं, यानी कि जो संस्थाएं हैं, वो ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं, वो किस टाइप से वर्क करते हैं, इसका अध्ययन हम प्रक्रियाओं के अंतर्गत करते हैं। तीसरा जो सबसे बड़ा तत्व होता है वो होता है मूल्य।
तो उदारवादी अवधारणा का जो तीसरा सबसे बड़ा तत्व है वो कौन सा है? मूल्य। मूल्य में क्या आता है? देखो, मूल्य का मतलब यहाँ पैसा नहीं है, मूल्य का मतलब है कि हमारे आदर्श क्या हैं। तो भारत के जब आप देखोगे तो भारत का आदर्श है स्वतंत्रता को बढ़ावा देना, ह्यूमन राइट्स को बढ़ावा देना, राइट टू इक्वलिटी को बढ़ावा देना। आप यकीन नहीं मानेंगे जितनी स्वतंत्रता भारत में है ना, उतनी स्वतंत्रता विश्व के किसी देश में भी नहीं है। क्योंकि भारत के जो आदर्श हैं, भारत की जो एथिकल अप्रोच है, भारत का जो मूल्य है वो क्या है कि भारत स्वतंत्रता को बढ़ावा दे रहा है, ह्यूमन राइट्स को बढ़ावा दे रहा है, राइट टू इक्वलिटी को बढ़ावा दे रहा है। तो ये किसी देश के मूल्य होते हैं। जैसे आप चाइना को देख लो, रूस को देख लो, यहाँ पर व्यक्ति को इतनी स्वतंत्रता नहीं है, वहाँ पे इतने ह्यूमन राइट्स नहीं है, वहाँ इक्वलिटी इतनी नहीं है। तो उदारवादी अवधारणा का तीसरा तत्व क्या होता है? मूल्य होता है, जिसमें हम क्या देखते हैं कि किसी देश में लोगों को स्वतंत्रता कितनी प्रदान की गई है, ह्यूमन राइट्स कितने प्रदान किए गए हैं, समानता कितनी प्रदान की गई है। जैसे कि भारत की बात करोगे तो भारत में कम्युनिटी को ध्यान दिया जाता है, समुदाय का ध्यान दिया जाता है कि कौन सी कम्युनिटी ज़्यादा प्रभावशाली है, कौन सी कम्युनिटी कमज़ोर है। लाइक that Bharat में बहुत सारे वर्ग ऐसे हैं जो जातियों से जुड़े हैं, जैसे एस सी, एस टी यानी कि अनुसूचित जातियाँ, अनुसूचित जनजातियाँ, कुछ वर्ग माइनॉरिटीज़ से हैं। तो इन लोगों के अधिकारों जो है हमारे संविधान में दिए गए हैं, इन लोगों को स्वतंत्रता दी गई है, इन लोगों के लिए फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए उदारवादी अवधारणा के कितने तत्व हैं, तो उदारवादी अवधारणा के तीन तत्व हैं। पहला तत्व कौन सा है? संस्थाएँ। दूसरा तत्व कौन सा है? प्रोसेस यानी कि प्रक्रियाएँ। और तीसरा तत्व कौन सा है? मूल्य। आगे चैप्टर में राजनीति के अध्ययन की उदारवादी अवधारणा का उल्लेख किया गया है, जिसकी चर्चा मैंने चैप्टर की शुरुआत में ही कर ली थी। तो यहाँ पर जो आपकी किताब कह रही है वो वही कह रही है, बट फिर भी मैं थोड़ा सा बता देता हूँ आपको। तो जब उदारवादी दृष्टिकोण का उदय हुआ, जब भारत में उदारवादी दृष्टिकोण का प्रयोग हुआ, तो उसके साथ साथ कुछ और दृष्टिकोण भी चल रहे थे, जैसे कि व्यवस्थावादी उपागम, यानी कि भारत में जो उदारवादी दृष्टिकोण को पढ़ा जाता है तो वो अकेले नहीं पढ़ा जाता है, उसके साथ साथ व्यवस्थावादी उपागम को भी पढ़ा जाता है, जो कि इस देश में सिस्टम किस टाइप से है उसका अध्ययन करवाता है। और इसके साथ साथ एक और विचारधारा चलती है, व्यवहारवादी विचारधारा, जो कि मूल्यों में हमने अभी पढ़ी। यानी कि भारत में जब राजनीति का आप अध्ययन करते हो तो उदारवादी अवधारणा के साथ साथ व्यवस्थावादी अवधारणा और साथ ही साथ व्यवहारवादी जो अवधारणा, इन सबको मिला जुला कर अध्ययन करते हो। 1950 के बाद की जब भारत की राजनीति का अध्ययन करोगे तो आपको ये तीनों ही विचारधाराएँ मिलेंगी, जिनमें से उदारवादी विचारधारा और व्यवस्थावादी विचारधारा और व्यवहारवादी विचारधारा दिखेगी। अब देखो, जो हर एक प्रकार का विचारधारक होगा वो अलग-अलग तरीके से चीज़ों को देखेगा। जैसे कि जब मैं बात करता हूँ कि विकास का क्या मतलब है, डेवलपमेंट का क्या मतलब है, तो डेवलपमेंट का मतलब ये है कि एक देश आर्थिक रूप से, राजनीतिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से उसके मूल्यों का क्या हो, विकास हो, उसके गुणों का क्या हो, विकास हो। तो इकोनॉमिक्स क्या कहती है, अर्थशास्त्रीय विचारधारा क्या कहती है? अर्थशास्त्रीय विचारधारा ये कहती है विकास का मतलब क्या है कि देश में बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ता जाए और लोगों की आमदनी लगातार बढ़ती जाए, देश की जीडीपी लगातार बढ़ती जाए।
लेकिन राजनीतिक विद्वान पता क्या कहते हैं? राजनीतिक विद्वान कहते हैं विकास का मतलब है राजनीतिक संस्थाओं का विकास हो, लोगों के जो सामाजिक कल्याण से रिलेटेड कार्य हैं उनसे रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशंस की स्थापना हो, ज्यूरी अच्छे तरीके से कार्य कर सके, यानी कि न्यायपालिका अच्छे तरीके से कार्य कर सके, विधायिका और अच्छे तरीके से कार्य कर सके, कार्यपालिका और अच्छे कार्य कर सके। तो यानी कि अर्थशास्त्र विकास का मतलब ये मानता है कि बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे सड़कों का, बैंकों का और लोगों की आमदनी का विकास होता रहे तो क्या है, देश का विकास हो रहा है। लेकिन राजनीतिक विद्वान कहते हैं विकास का मतलब है राजनीतिक संस्थाओं का विकास हो, क्योंकि लोग जो अपना काम करेंगे वो राजनीतिक संस्थाओं के माध्यम से तो करेंगे। तो ऐसे में राजनीतिक संस्थाओं के संगठनों का विकास हो, उनमें तालमेल को बढ़ावा मिले, उनमें सहमति कायम हो, तो हम कहेंगे कि उस देश का विकास हो रहा है राजनीति की दृष्टि से। तो जब हम भारतीय राजनीति का अध्ययन करते हैं तो हमारे सामने एक बहुत बड़ा नाम आता है और वो नाम आता है रजनी कोठारी का। तो रजनी कोठारी ने जो भारत के लिए किताब लिखी है, भारतीय राजनीतिक व्यवस्था की जो किताब लिखी है, वो कहीं ना कहीं उदारवादी दृष्टिकोण से मेल खाती है। भारत की बात करोगे तो भारत की राजनीतिक व्यवस्था में हम ये देखते हैं कि जो राजनीतिक व्यवस्थाएँ हैं, जो राजनीतिक संस्थाएँ हैं, जो राजनीतिक संरचना हैं, ये सारी चीज़ें एकजुट कर एकजुट होकर कार्य करती हैं। जैसे कि कोई नियम संसद से बना तो वो संसद से जब नियम बना तो वो कार्यपालिका को स्थानांतरित किया जाएगा। अब कार्यपालिका का काम है वो जनता में उसे फॉलो अप करवाए और इसके लिए जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे जो पुलिस हो, ट्रैफिक पुलिस हो या फिर अन्य जो संस्थाएं हैं, वो मिलजुल कर इसके लिए वर्क करती हैं। तो भारत की अगर बात करोगे तो भारत की राजनीतिक व्यवस्था का संबंध राजनीतिक संस्थाओं से, राजनीतिक संरचनाओं से है। ये तीनों चीज़ें आपस में मिलजुल कर करती है और कई बार इनके बीच में संघर्ष भी होता है। तो आपस में संतुलन बनाने की भी जरूरत होती है, कई बार संतुलन बनता भी नहीं है। जैसे कि आप देख सकते हो इस समय न्यायपालिका और विधायिका के बीच में कई बार विवाद रहते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद जितने भी वर्ष अभी तक रहे हैं, इन सभी वर्षों में जब आप भारत की राजनीति का अध्ययन करोगे तो ज़्यादातर लोगों ने उदारवादी उपागम को ही अपनाया है। और इनमें से एक बड़ा नाम किसका है, मैंने बताया अभी आपको, रजनी कोठारी। तो रजनी कोठारी की एक किताब है भारत में राजनीति, जिसका अध्ययन जब आप करोगे तो आपको भारत के पूरे सिस्टम के बारे में बताएंगी, एक एक चुनाव के बारे में बताएंगी। इस पुस्तक का इस्तेमाल रजनी कोठारी ने 1950 से लेकर 60 तक कांग्रेस पार्टी ने भारत में कैसे शासन किया उसके बारे में बहुत अच्छे से बताया है। इवन 60 से आगे भी 70 तक का जो शासनकाल है वो भी कैसे हुआ उसे भी बहुत अच्छे से बताया है। तो प्रोफेसर जो रजनी कोठारी रही हैं, इनकी कौन सी किताब है, भारत में राजनीति। इसमें इन्होंने क्या बताया, इन्होंने ये बताया कि आज़ादी के बाद भारत की राजनीति कैसे रही, आज़ादी के बाद पहले आम चुनाव, दूसरे आम चुनाव, तीसरे आम चुनाव कैसे हुए, किस प्रकार से हर चुनाव में कांग्रेस जीतती गई। इसी को इन्होंने कांग्रेस सिस्टम भी कहा। इन्होंने कहा कि इस दौरान कांग्रेस का दबदबा रहा। लेकिन एक और विचारक हैं जिनका नाम है सीपी भाबरी। तो जो ये सीपी भाबरी है ना, इन्होंने रजनी कोठारी की आलोचना करी है, इन्होंने इनकी किताब की आलोचना करी है। उन्होंने कहा कि इनकी किताब ना वैसे तो राजनीति के बारे में बता रही है, लेकिन ना वो सिर्फ एक सीमा तक बता रही है, वो भारत की अर्थव्यवस्था के बारे में नहीं बता रही, वो ये नहीं बता रही कि भारत के राज्य का चरित्र कैसा है, वो ये नहीं बता रही कि राजनीतिक संस्थाएं लोगों पर शासन कैसे कर रहे हैं। तो देखा जाए तो जो ये हैं कि कौन, सीपी भाबरी, ये प्रोफेसर रजनी कोठारी का क्या कर रहे हैं, आलोचना कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि रजनी कोठारी की जो किताब में है वो आर्थिक पहलू गायब है।
भारतीय राजनीति में ट्रेड यूनियन के बारे में नहीं बताया गया है, औद्योगिक घरानों की भूमिका के बारे में नहीं बताया गया है। जबकि जब हम भारत की राजनीति का अध्ययन करते हैं तो हम ये देखते हैं कि भारत की राजनीति औद्योगिक घरानों से बहुत ज़्यादा प्रभावित होती है। जैसे कि वर्तमान की राजनीति देख लो, इस समय अडानी अंबानी का मुद्दा कितना ज़्यादा हावी है। तो जब आप भारत की राजनीति का अध्ययन करते हो तो इसमें औद्योगिक घराने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। लेकिन जो रजनी कोठारी की किताब है ये कांग्रेस सिस्टम के बारे में तो बता रही है, कांग्रेस व्यवस्था के बारे में तो बता रही है, चुनावों के बारे में तो बता रही है, लेकिन पता है क्या है, ये एक तरीके से औद्योगिक घरानों की अनदेखी कर रही है, जबकि भारतीय राजनीति में ये एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। भाबरी ये कहते हैं कि भार, जो भारतीय लोकतंत्र का मॉडल है ना, उसमें राजनीतिक कोठा, रजनी कोठारी ने डोहल के हिसाब से ये दिया है, बहुत सारी चीज़ों की उसमें अनदेखी करी है। हालाँकि रजनी कोठारी ने इसका जवाब दिया है और उन्होंने ये कहा है कि देखो भाई, जो मैंने किताब लिखी है ना वो राजनीति के लिए लिखी है, ये मार्क्सवादी अवधारणा पर आधारित नहीं है, क्योंकि जब मैं मार्क्सवादी विचारधारा को पढ़ूँगा तो वो इकोनॉमी में बात करेगी, वो औद्योगिक घरानों की बात करेगी, वो वर्ग संघर्षों की बात करेगी, वो अमीर गरीब की बात करेगी। लेकिन मैंने तो उदारवादी दृष्टिकोण से लिखा है, इसलिए मैंने राजनीतिक संस्थाओं की बात की है, ना कि मैंने वर्ग संघर्ष की बात करी है। तो 1970 के बाद बहुत सारे विद्वानों ने उदारवादी दृष्टिकोण को अपनाया है और उन्होंने ये देखा कि भारत की राजनीतिक व्यवस्था में राजनीतिक दल किस प्रकार से जाति, धर्म, भाषा, लीडरशिप और चुनावों से प्रभावित हो रहे हैं। कांग्रेस दल का अध्ययन करने के लिए भी हमने उदारवादी दृष्टिकोण का ही सहारा लिया है और बहुत सारे विचारक रहे हैं, जैसे कि Richard Sisson, Paul R S Bose. Rajasthan और उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का इन लोगों ने अध्ययन किया कि राजस्थान और उत्तर प्रदेश में किस प्रकार से कांग्रेस का दबदबा है। 1970 के बाद उदारवादी दृष्टिकोण में कुछ परिवर्तन आए हैं। अब राजनीतिक सिस्टम की जगह अब हम राज्य का भी अध्ययन कर रहे हैं, यानी कि वैसे तो उदारवादी दृष्टिकोण में राजनीतिक सिस्टम का अध्ययन किया जाता है, पॉलिटिकल सिस्टम का अध्ययन किया जाता है, ऑर्गेनाइजेशंस का अध्ययन किया जाता है, लेकिन अब धीरे धीरे सरकारों का भी अध्ययन किया जा रहा है, राज्यों का भी अध्ययन किया जा रहा है, ये इसमें परिवर्तन आया है। तो अगर क्वेश्चन यहाँ से बना कि उदारवादी उपागम के प्रमुख तत्व क्या हैं, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर दे देंगे। इसके साथ साथ अगर क्वेश्चन आ जाए राजनीति के अध्ययन में उदारवादी उपागम का संरचनात्मक कार्यात्मक उदाहरण से किस प्रकार से संबंध है, संक्षिप्त में व्याख्या कीजिए। तो यहाँ पर आप राजनीति के अध्ययन की जो अभी हमने उदारवादी अवधारणा वाला ये वाला जो पैराग्राफ पढ़ा है, यहाँ से दूसरे क्वेश्चन का आंसर बनेगा और जो तत्व वाला क्वेश्चन है वहाँ से पहले वाले क्वेश्चन का आंसर बनेगा। आई होप सो यहाँ तक चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी। देखो लेक्चर तो थोड़ा सा लेंथी रहेगा क्योंकि चीज़ें हम ना खुलकर पढ़ रहे हैं, तो इसलिए ना चीज़ें बहुत ध्यान से पढ़ो, चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट लगातार करते रहो और वीडियो को लाइक ज़रूर करो ताकि हम ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए अपलोड करते रहें। अब देखो भाई उदारवादी अवधारणा में क्या-क्या चीज़ें अब परिवर्तित हो गई हैं, यहाँ से अलग क्वेश्चन बनेगा। तो अगर क्वेश्चन ये बनता है कि उदारवादी अवधारणा का परिवर्तित क्षेत्र बताइए या फिर उदारवादी अवधारणा में क्या-क्या परिवर्तन आए हैं, तो सबसे पहले तो आप उदारवादी अवधारणा को डिफाइन करोगे कि उदारवादी उदारवादी अवधारणा में शुरुआत में पॉलिटिकल सिस्टम का अध्ययन किया जाता था, ना कि राज्य का अध्ययन किया जाता था, ना कि सरकार का अध्ययन किया जाता था। हम उसमें ऑर्गेनाइजेशंस का अध्ययन करते थे, लेकिन चीज़ें धीरे धीरे बदल गई हैं। अब हम उदारवादी अवधारणा में नागरिक समाज का अध्ययन करते हैं। सबसे पहले किसका अध्ययन करते हैं? नागरिक समाज का। जब हम नागरिक समाज की बात करते हैं तो नागरिक समाज हम ये देखते हैं कि राज्य और परिवार के बीच में जो कम्युनिटी है, यानी कि देखो किसी भी समाज की सबसे छोटी जो सबसे छोटी इकाई कौन सी है? परिवार। परिवार से मिलकर कौन बनता है? समाज। और समाज से मिलकर कौन बन रहा है? राज्य। ये एक चैन एक दूसरे को पूरी तरीके से प्रभावित कर रही है, क्योंकि सबसे पहले परिवार, फिर उससे कम्युनिटी, कम्युनिटी से सोसाइटी, सोसाइटी से राज्य, इस टाइप से पूरी तरीके से एक चैन बन रही है। तो ऐसे में हम ये देखते हैं कि परिवार और देश के बीच में जितनी भी संस्थाएँ हैं वो सब नागरिक समाज कहला रही हैं। तो उदारवादी दृष्टिकोण अब व्यक्ति की स्वतंत्रता पर बल दे रहा है, नागरिक समाज की स्वतंत्रता पर बल दे रहा है। इसमें कम्युनिटी पर बात की जा रही है, इसमें जातीय समूह पर बात की जा रही है, इसमें उन लोगों की बात की जा रही है जो वंचनाओं के शिकार हैं, जो किसी प्रकार से भी वंचित हैं। इसमें उनके अधिकारों की रक्षा की भी बात की जा रही है। आज हर एक देश अपने नागरिकों को लगभग फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार दे रहे हैं। भारत की बात की जाए तो भारत में सभी नागरिकों को मौलिक अधिकार दिया गया है जो सभी को सुरक्षा प्रदान करते हैं। और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ देश नागरिकों की रक्षा करने में असफल रहा है, तो ऐसे में नागरिक कहाँ हैं? ज्यूरी के पास गए हैं, यानी कि न्यायपालिका के पास भी गए हैं। तो उदारवादी अवधारणा कुल मिलाकर नागरिक समाज में व्यक्ति के लोकतांत्रिक अधिकारों से संबंधित है। नागरिक समाज की जब हम बात करते हैं तो जो नागरिक समाज के ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो नागरिक समाज से अलग होते हैं। जैसे कि एक बहुत बड़ा नाम है नीरा चंडोक का। नीरा चंडोक ने कहा है कि नागरिक समाज वह स्थान है जो कि राज्य और परिवार के बीच में होता है। और उदारवादी दृष्टिकोण के संगठनों ने व्यक्ति के अधिकारों की व्याख्या की है। आज व्यक्ति को अभिव्यक्ति के अधिकार मिल रहे हैं। अभिव्यक्ति का मतलब होता है आपको अपने विचार प्रकट करने की स्वतंत्रता है, बोलने की स्वतंत्रता है, ऑर्गेनाइजेशन बनाने की स्वतंत्रता है, विरोध जताने का अधिकार है, जनता की राय बनाने का अधिकार है। तो ये सब चीज़ें किसके अंतर्गत आ रही हैं? नागरिक समाज में। जहाँ पहले हम उदारवादी अवधारणा में इसका अध्ययन नहीं करते थे, लेकिन उदारवादी अवधारणा में वर्तमान में खासतौर पर 1990 के बाद नागरिक समाज की गतिविधियों का अध्ययन बहुत अच्छे से किया जा रहा है। दूसरी चीज़ जो भारत में आई है वो आई है बहुसंस्कृतिवाद। जैसा कि आप सभी जानते हैं भारत एक विभिन्नताओं भरा देश है और यहाँ पर बहुत सारे कल्चर फलते फूलते हैं। बाहर की भी बहुत सारी संस्कृतियाँ भारत में समा चुकी हैं और ऐसे में भारत पूरे विश्व की नुमाइंदगी करता है, पूरे विश्व की लीडरशिप कर रहा है एक तरीके से संस्कृति के मामले में। यहाँ पे आपको हर धर्म और हर जाति के लोग मिल जाएंगे। तो ऐसे में उदारवादी उपागम न केवल इन व्यक्तियों की पहचान करता है बल्कि इनके अधिकारों की बात भारत में की जाती है। भारत में प्रत्येक समूह के अधिकारों की बात संसद में उठती रही है। भारत की विविधता वाले समाज में विविध समूहों के अधिकारों को पहचाना गया है, उनकी लीडरशिप को बढ़ावा दिया गया है, उनके बड़े पैमाने पर अधिकार दिए गए हैं। ऐसे में कई बार संघर्ष भी रहे हैं, विवाद भी रहे हैं, क्योंकि देखो अगर आप ये सोचकर चल रहे हो कि एक गवर्नमेंट सभी कम्युनिटियों को सक्षम कर देगी तो ऐसा होने वाला नहीं है, क्योंकि भारत में इतनी सारी कम्युनिटी हैं, तो ऐसे में कुछ कम्युनिटी गवर्नमेंट को सपोर्ट करती हैं, कुछ कम्युनिटी नहीं करती हैं। तो ऐसे में गवर्नमेंट चाहे किसी की रहे, चाहे बीजेपी की रहे, चाहे कांग्रेस की रहे, चाहे आम आदमी पार्टी की रहे या किसी की भी रहे, देखो, विरोध तो होगा ही, क्योंकि इतनी सारी जो कम्युनिटी है वो उन सभी कम्युनिटी को एक डिसीजन तो नहीं आएगा ना समझ में। अगर एक डिसीजन ले लिया गया, एक निर्णय ले लिया गया, तो सभी कम्युनिटी को प्रॉफिट नहीं देगा और हर कम्युनिटी अपने प्रॉफिट के लिए बात करेगी। तो बहुसंस्कृतिवाद में इन सभी चीज़ों का अध्ययन किया जाएगा। ठीक है भाई, तो बहुसंस्कृतिवाद का संबंध समानता से है कि किसी भी तरीके से कोई भी कम्युनिटी अपने आप को दबा हुआ महसूस ना करे। तो उदारवादी दृष्टिकोण में जो परिवर्तन आया वो परिवर्तन पहला क्या आया है कि इसमें अब नागरिक समाज का अध्ययन भी किया जाता है, इसमें बहुसंस्कृतिवाद का भी अध्ययन किया जाता है। बहुसंस्कृतिवाद में हम ये भी देखते हैं कि लोग किस प्रकार से अपना जीवन यापन कर रहे हैं, किस प्रकार से देश उनके अधिकारों की रक्षा कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। और तीसरा जो परिवर्तन आया वो आया सामाजिक पूंजी के क्षेत्र में। देखो, समाज की पूंजी कौन है? समाज की पूंजी है वहाँ के लोग, क्योंकि कितनी भी धन संपत्ति हो अगर किसी देश में लोग नहीं रहेंगे तो वो कहाँ जाएगी। तो 1990 से सामाजिक पूंजी पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। सामाजिक पूंजी में व्यक्तियों को इस प्रकार से तैयार किया जा रहा है कि वो देश की विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकें। ये जो सिद्धांत है ये टॉकवेली के सिद्धांत से लिया गया है, जो कि एक इटालियन राजनीतिक विचारक थे। ऐसी एक और नाम है रॉबर्ट पुटनम। इनकी एक किताब है making democracy work, civic tradition in modern Italy. तो सामाजिक पूंजी विभिन्न समुदायों में मेल मिलाप को बढ़ावा दे रही है और नेटवर्क स्थापित करने के लिए जानी जाती है। इसके अलावा सबसे बड़ा जो परिवर्तन आया है वो परिवर्तन ये आया है कि अब अवधारणाओं का अभिसरण हो गया। अभिसरण का मतलब होता है मिलन। पहले पता क्या होता था राजनीति में? पहले राजनीति में हर एक विचारधारा अलग तरीके से कार्य करती थी। जैसे उदारवादी जो विचारधारा है वो अलग तरीके से कार्य करती थी और जो मार्क्सवादी विचारधारा है वो अलग तरीके से कार्य करती थी। लेकिन अब पता है क्या है? अब यह है कि मार्क्सवादी और उदारवादी विचारधारा दोनों मिलजुल कर कार्य कर रही हैं। जैसे कि मैंने चैप्टर की शुरुआत में बता दिया था, मार्क्सवादी विचारधारा ये कह रही है कि चीज़ें ज़्यादातर गवर्नमेंट सेक्टर के अंतर्गत होनी चाहिए, तो इससे सभी लोगों को राइट टू इक्वलिटी रहेगी, समानता रहेगी, सभी लोगों को बराबर बराबर चीज़ें रहेंगी। जबकि उदारवाद ये कह रहा है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता को बढ़ावा देना चाहिए, हर एक व्यक्ति अपनी मर्जी से कार्य करना चाहिए, बड़े बड़े बिजनेस लगने चाहिए। तो ऐसे में पहले ना दो में से एक विचारधारा चलती थी, लेकिन 1990 के बाद पूरी दुनिया में चीज़ें जो परिवर्तित हुई हैं, सोवियत संघ का जो विघटन हुआ है, इसके बाद से चीज़ें मिलजुल कर कार्य कर रही हैं, अवधारणाएं अब एक दूसरे से मिल चुकी हैं। तो 1980 के बाद उदारवादी और मार्क्सवादी विचारधारा का अभिसरण हुआ है। इसके बारे में कई विद्वानों ने बहुत सारे लेख लिखे हैं, जैसे फ्रांसिस ब्रैकल, रुडोल्फ रुडोल्फ द, इसके अलावा प्रवण वर्धन, इन सब के लेखों में ये सारी चीज़ें पता चलती हैं। तो अगर आपसे क्वेश्चन वो पूछें कि उदारवादी उपागम के क्षेत्र में कौन कौन से परिवर्तन हुए हैं, तो उदारवादी अवधारणा के क्षेत्र में सबसे पहले नागरिक समाजों का अध्ययन किया जा रहा है, बहुसंस्कृतिवाद का अध्ययन किया जा रहा है, सामाजिक पूंजी का अध्ययन किया जा रहा है और अवधारणाओं का मिलन भी हो चुका है, यानी कि अब कोई अवधारणा एक साथ नहीं चल रही है, बल्कि सब चीज़ें एकजुट होकर चल रही हैं। ये सब चीज़ें उदारवादी क्षेत्र में परिवर्तन आए हैं। ये चैप्टर यहीं फिनिश होता है। I hope so मैं आपको अच्छे से समझाने में सफल रहा, चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आई होंगी। देखो ये lecture ना 15 से 20 मिनट में भी खत्म हो सकता था, बट मैंने इसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स के माध्यम से कवर करवाने की कोशिश करी है, इसलिए ये जो चैप्टर है थोड़ा सा लेंथी हो गया है। बट I hope so चीज़ें आपको समझ में आई होंगी और इस चैप्टर से कोई भी प्रश्न आ जाएगा तो उस प्रश्न का उत्तर देने में आप सक्षम हैं। आगे चैप्टर का सारांश दिया है और चैप्टर यहीं पर खत्म हो जाता है।
तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना ताकि मुझे ये पता चल पाए चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। हमसे जुड़ने के लिए आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो और टेलीग्राम ग्रुप में भी हमारे जुड़ सकते हो। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट चैप्टर में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।